नमस्ते दोस्तों, मैं प्राध्यापक बहिरम देवेंद्र, हिंदी विभाग रयत शिक्षण संस्था का महाराजा जीवाजीराव शिंदे महाविद्यालय श्रीगोंदा। आज के पाठ में आप सभी लोगों का मैं स्वागत करता हूं। यह वीडियो शैक्षणिक उद्देश्य के हेतु से बनाया गया है, इसका कोई व्यवसायिक दृष्टिकोण नहीं है। सबसे पहले हम सभी लोग जान ले कि आज हम लोग जो कहानी देखने वाले हैं सलाम सावित्रीबाई फुले विश्वविद्यालय पुणे के द्वितीय वर्ष कला हिंदी के पाठ्यक्रम में लगाई गई है। उसी के साथ साथ प्रथम वर्ष वाणिज्य के पाठ्यक्रम में भी यह कहानी लगाई गई है। इस कहानी का उद्देश्य यही है यही है दलितों की वर्तमान परिस्थिति समझ में आ सके, पिछड़े वर्ग की स्थिति क्या है, इसका ब्यौरा इस कहानी में दिया है। विशेष रूप से हिंदी दलित साहित्य का विकास 1960 के बाद हुआ, लेकिन सही इसका विकास करने में जिस लेखक का, आलोचक का और कहानीकार कवि का उल्लेख किया जा सकता है, हिंदी दलित साहित्य का इतिहास जिनके सिवा कभी नहीं लिखा जा सकता, ऐसे लेखक, ऐसे कवि हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि जी। हिंदी दलित साहित्य के मापदंड कैसे होने चाहिए, इस पर सबसे पहले जिन्होंने लिखा है, जिन्होंने आवाज उठाई है, जिन्होंने आलोचना ग्रंथ लिखा, दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, यह सर्वप्रथम ओम प्रकाश वाल्मीकि जी ने हमें दिया है। तो ओम प्रकाश वाल्मीकि जी की वाल्मीकि जी का परिचय हम लोग देखने वाले हैं। ओम प्रकाश वाल्मीकि जी, जिनका जन्म 30 जून 1950 को हुआ, सत्रह नवंबर 2013 को उनकी मृत्यु हुई, वर्तमान दलित साहित्य के प्रतिनिधि रचनाकार हैं, ये भी ध्यान में रखिए। और उसी के साथ साथ इनके काव्य संग्रह सदियों का संताप, बस बहुत हो चुका, अब और नहीं, शब्द झूठ नहीं बोलते, आ, उनकी चयनित कविताएं आदि प्रकाशित है। सलाम, घुसपैठिए, अम्मा एंड अदर स्टोरी, छतरी कहानी संग्रह इनके प्रकाशित हुए हैं। आत्मकथा जिनके कारण इन्हें सर्वाधिक लोकप्रियता प्राप्त हुई या दलित साहित्य के सबसे चर्चित साहित्यकार माने गए, वह आत्मकथा है झूठन, अनेक भाषाओं में उसका प्रकाशन हुआ है। दलित साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, मुख्य धारा और दलित साहित्य, सफाई देवता, दलित साहित्य अनुभव एवं यथार्थ 2013 में प्रकाशित हुआ ग्रंथ या आदि ग्रंथों का प्रकाशन ओम प्रकाश वाल्मीकि जी का हुआ है। हम जानते हैं ओम प्रकाश वाल्मीकि जी कवि है। कवि के रूप में रूप में ये प्रस्थापित हुए हैं। समकालीन हिंदी दलित कवियों में ओम प्रकाश वाल्मीकि जी का नाम प्रथम आता है। लेकिन कवि के साथ लेकिन कवि के साथ साथ वे नाटककार भी है। दो चेहरे उन उसे वीर चक्र मिला था, अनुवाद भी उन्होंने किया है। विशेष रूप से अरुण काले जी की कविता, मराठी के कवि अरुण काले जी की कविताओं का इन्होंने अनुवाद किया है। विशेष रूप से मैं हिंदू क्यों नहीं, कांचा एलिया की अंग्रेजी पुस्तक का हिंदी अनुवाद आपने किया है। लोकनाथ यशवंत की मराठी कविताओं का अनुवाद भी आपने किया है। अन्य साठ से अधिक नाटकों में खुद अभिनय किया है, मंचन किया है, निदर्शन किया है, राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय सेमिनारों में भागीदारी इनकी है। ये सारा परिचय देखते समय और एक महत्वपूर्ण बात है, इन्हें जो पुरस्कार प्राप्त हुए हैं उन्नीस सौ तिरानवे में डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर राष्ट्रीय पुरस्कार इन्हें प्राप्त हुआ है। उन्नीस सौ पचानवे में परिवेश सम्मान आपको प्राप्त है, न्यू इंडिया बुक पुरस्कार इन्हें प्राप्त है, कथाक्रम सम्मान 2001 का प्राप्त है, आठवां विश्व हिंदी साहित्य सम्मेलन 2006 में न्यूयॉर्क में जो हुआ था वहां पर अमेरिका सम्मान और साहित्य भूषण पुरस्कार 2008-9 का इन्हें प्राप्त है। इस प्रकार से ओम प्रकाश वाल्मीकि जी का एक संक्षिप्त परिचय हम लोगों ने देखा है। इनकी जो सलाम कहानी है, इस कहानी का सारांश देखने से पहले हम एक बात जान लें। इस कहानी के जो पात्र हैं उसमें प्रमुख पात्र है हरीश, जो दलित वर्ग का प्रतिनिधि है। उसका जो मित्र है कमल, यह ब्राह्मण परिवार से है, कमल उपाध्याय, यह एक प्रमुख पात्र है। और ये दो प्रमुख पात्रों की मानसिक स्थिति का वर्णन इस कहानी में किया गया है। अलग-अलग प्रसंगों में इस पात्रों की, इन पात्रों की जो घुटन होती है, उस घुटन के साथ-साथ इनका विद्रोही स्वभाव भी हमारे सम्मुख आता है। तो ये सारी बातें इस कहानी में इन दो पात्रों के आसपास घटती है। तो इसीलिए मैंने कहा कि इस कहानी के हरीश और कमल उपाध्याय प्रमुख पात्र हैं। जो मन बाकी के जो पात्र आते हैं वह हम लोग कहानी का सारांश देखते देखते समझ सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं सलाम कहानी का सारांश। हम सभी लोग जानते हैं कि सलाम कहानी, सॉरी, अब हम लोग देखते हैं सलाम कहानी का सारांश। कथाक्रम के अनुसार या आगे पीछे मुद्दे हो सकते हैं, लेकिन पूरी कथा को संक्षिप्त रूप में आप आपके सम्मुख मुद्दों के आधार पर रखने का मैं प्रयास करूंगा। इस कहानी की मूल बात यह है कि हरीश और कमल, हरीश और कमल मित्र है।
हरीश दलित और पिछड़े वर्ग का लड़का है, कमल ब्राह्मण परिवार से है, लेकिन ये दोनों आधुनिक विचारों वाले हैं। इनकी जो दोस्ती है, ये दोस्ती बड़ी गहरी है। हरीश की शादी में कमल बाराती बनकर आया है, एक मित्र के नाते से आया है और कमल की देखरेख में सारे कामकाज हो रहे हैं। हरीश की शादी की सारी तैयारी करते समय कमल का योगदान सबसे बड़ा है। हरीश तो पहले कहता था कि कमल को यहाँ ये ये गाँव पसंद आएगा या नहीं। कमल उसे कहता है कि मैंने सबसे पहले तो गाँव तो किताबों में पढ़े थे, लेकिन आज सही परिस्थिति समझ में आई कि कितनी, कितना संयम और कितनी क्षमता है गाँव वालों में कि प्रतिकूल परिस्थितियों में भी कैसे रहते हैं गाँव वाले। ये देखकर कमल आत्मविभोर हो जाता है। हरीश की शादी में कमल ये सब कुछ देख रहा है। वो शादी का जो प्रसंग है, वहाँ शादी हुई, अब बारात ले जाने की स्थिति है, लड़की को ले जाने का प्रसंग है, ऐसे उस दिन का ये प्रसंग है। जुम्मन लड़की के पिता, हरीश के ससुर, इन्होंने शादी की पूरी तैयारी करके रखी है कि बारात जब आएगी लड़की को लेने के लिए तब कहाँ रुकेगी। तो वहाँ का प्रसंग भी भयावह है कि वह एक स्कूल में जगह लेते हैं, स्कूल के कुछ क्लास वो मांगते हैं, लेकिन उसी दिन हेडमास्टर गायब हो जाते हैं, पूरी बारात को बरामदे में रुकना पड़ता है। पानी की व्यवस्था, वहाँ का जो हैंडपंप था उसी दिन कोई वाल निकाल कर लेकर जाता है, इसीलिए पानी भी नहीं मिलता, बेचारे एक दो मटके रखकर बारातियों को पानी देना पड़ता है। ये भयावह वास्तव वहाँ का हमें दिखाई देता है। पूरी बारात ऐसी प्रतिकूल परिस्थितियों में रुकी हुई है। कमल और हरीश ये सारी परिस्थितियाँ देख रहे हैं। कमल सोच रहा है कितना इन लोगों में साहस होता है, क्षमता होती है सहने की। ये देखकर कमल खुश, कमल आश्चर्यचकित होता है। लेकिन इसके बाद का जो प्रसंग है ये एक बहुत महत्वपूर्ण है कि कमल को आदत है चाय पीने की। अब रात पूरे दिन भर की धमा चौकड़ी में, मतलब शादी के इस भाग दौड़ में, रात के समय कमल कहता है कि सुबह जल्दी पाँच बजे ही मेरी नींद खुल जाती है और सुबह सुबह माँ मेरे पास चाय लाकर देती है, इसलिए मैं चाय भी पिए बगैर मेरी सुबह ठीक नहीं होती, चाय पिए बगैर मेरी सुबह ठीक नहीं होती। ये इस प्रकार से कमल और हरीश बातें कर रहे हैं। उतने में एक बूढ़ा उन्हें कहता है कि सुबह उठकर गाँव के बाहर एक दुकान है, चाय की दुकान है, वहाँ आपको चाय मिल जाएगी, ऐसा कहता है। तो कमल खुश होता है, सुबह सुबह जल्दी उठता है। और यह प्रसंग इस कहानी को अलग मोड़ देता है कि कमल सुबह सुबह छह बजे उठकर वो चाय की दुकान की ओर चला जाता है। वहाँ जाते जाते वहाँ चाय की दुकान पर जाता है, वो बेचारा चाय वाले को कहता है कि चाय दो। चाय वाला वहाँ अंगारे डालकर चाय की वो जो भट्टी है, वह भट्टी जलाने में मशगूल है। और यूँ ही राह देखते देखते कमल और उनकी बातचीत शुरू होती है। उतने में चाय वाला पूछ लेता है कि तुम कहाँ से आए हो? तब कमल कह देता है कि देहरादून से। तब चाय वाले को शक होता है, अरे देहरादून से तो आज हमारे हमारे यहाँ बारात आई हुई है। विशेषता कहाँ? कंजरों के, चूहड़ों के यहाँ मतलब दलितों के यहाँ बारात आई हुई है। और इतने में चाय वालों को शक होता है कि कमल भी चूहड़ा होगा, दलित समाज का होगा, इसीलिए चाय वाला उसे चाय देने से इनकार करता है। कमल दे, पैसे देने का प्रयास करता है, कमल पैसे देने का प्रयास करता है, लेकिन चाय वाला उनसे चाय नहीं देता है। चाय वाला वहाँ बवाल खड़ा कर देता है कि कैसे यह आदमी अपने आप को ब्राह्मण कहकर यहाँ चाय पीने आया है, इस पर से यह बवाल शुरू होता है। वहीं पर रामपाल रांगड़ वहाँ आ जाता है, सारी भीड़ जमा हो जाती है। उस समय कमल उपाध्याय को महसूस होता है क्या दलितों को कितना सहना पड़ता होगा। उस समय रामपाल जो रांगड़ है वह कहता है कि तू यहाँ से निकल जा, यहाँ से तू निकल जा, नहीं तो तुम्हें डंडे से मारेंगे आदि बातें वो कहता है, गालियाँ देता है। ऊपर से कहता है कि हमारे गाँव की वो लड़की लेकर जा रहे हो, वो लड़की हमारे लिए होती वगैरह आदि अश्लील बातें भी वह कमल के सामने कहता है। कमल गुस्से में आकर कहता है कि अरे गाँव की लड़की की ये इज्जत है, चाहे दलित हो या कोई भी हो, लेकिन आपके गाँव की है, ये भावना भी गाँव वाले में नहीं है। ये देखकर देखकर कमल हताश होता है और आखिर में कमल को चाय नहीं मिलती है। कमल कमल को वहाँ से ढकेल कर गालियाँ देकर वहाँ से निकाला जाता है। और रामपाल जो रांगड़ है वो इस बात से खुश है कि कैसे दुकानदार और रामपाल रांगड़ इस बात की इस बात की सेकी बगाड़ते हैं कि कैसे आज हमने एक दलित को जो ब्राह्मण बनकर आया है उसे पकड़ लिया और उसे चाय नहीं दी वगैरह आदि बातें वो कहते हैं। और इस सारे प्रसंग से कमल हताश होता है। हताश होने के बाद यहाँ घर आता है और जब हरीश के यहाँ आते आते उसके मन में दूसरा प्रसंग याद आता है कि जब बचपन में, मतलब हरीश और कमल ये बचपन के ऐसे दोस्त हैं, लेकिन उसे याद आता है घर का प्रसंग। घर में एक प्रसंग घटना हुई, एक ऐसा घटना, ऐसी घटना हुई थी जिस घटना ने कमल के मन पर गहरी छाप छोड़ी है। वह घटना यह थी कि कमल के घर हरीश आता था और एक बार पहली बार जब हरीश कमल के घर पर आया तब कमल की मां ने पूछा कि ये कौन है। तब कमल कहता है हरीश के पिताजी सफाई कामगार है। ये बातें सुनकर माँ गुस्सा हो जाती है और कमल के कमल के कान में एक दो खींच देती है, मारती है और गालियां देती है कि कैसे कैसे व्यक्तियों को तू घर पर लेकर आता है। ये सारी बातें सुनकर उस समय भी हरीश भी हताश होता है और कमल के सामने ये सारी घटना होती है। यह ध्यान में रखिएगा।
और इस घटना का परिणाम हरीश के मन पर भी होता है। हरीश को बहुत सारे लोग भी समझाते हैं कि बम्मन से दोस्ती रास नहीं आती, ऐसा आदि बातें दलित भी उसे समझाते हैं। और यहाँ कमल के मन पर भी एक छाप पड़ जाती है। लेकिन बाद में कमल ने हमेशा अपनी माँ के साथ तर्क किए और तर्क करने, तर्क के सामने माँ हार जाती है। और बाद में एक बात कमल ने हरीश को आज तक नहीं बताई कि जब भी हरीश उसके घर आता है तो उसके लिए अलग बर्तन होते हैं। हरीश आने के बाद उसके ही बर्तनों में उसे खाना दिया जाता है। ये सारी बातें कमल की जहन में आती है। जो चाय की घटना घटती है, उस घटना के बाद की ये परिस्थिति है। उसके बाद उसके बाद जब कमल हरीश के यहाँ आता है तो यहाँ का वातावरण अलग है। यहाँ पर भी एक सबसे बड़ा संकट जो इस कहानी का शीर्षक है, वह संकट सबके सामने खड़ा है, वह संकट है सलाम की रस्म का। इस गाँव में यह रस्म होती है कि दुल्हा और दुल्हन जो है, ये दोनों क्या करें कि बारात विदा होने से पहले दुल्हा दुल्हन गाँव के जो भी रांगड़ परिवार है, उच्च वर्णीय परिवार है, वहाँ पर जाकर सबके घर के सामने सलाम करे। और यह सलाम करने की प्रथा वहाँ पर होने के कारण हरीश के ससुर जुम्मन हरीश को विनती करते हैं कि हमें सलाम की रस्म को जाना पड़ेगा। हरीश के पिता भी इस रस्म का विरोध करते हैं, हरीश भी इसका विरोध करता है। यह इस कथा का महत्वपूर्ण प्रसंग है। हरीश के मन में आता है कि ये जो दुल्हा दुल्हन है, सभी उच्च वर्ग गाजे बाजे के साथ, बैंड बाजे के साथ सबके घर के सामने खड़ा रहना और फिर वो कुछ कपड़े लत्ते उनके ऊपर देते हैं, ये सारी बातें उसे दलित होने का एहसास दिलाती है, है पिछड़ा होने का एहसास दिलाती है, एहसास दिलाती है। इस बात का बुरा हरीश को लगता है। और हरीश एक बात भी कहता है कि ये जो सलाम नाम की रस्म है, यह रस्म दलितों के आत्मविश्वास को तोड़ने की साजिश है। मतलब हरीश का कहना यह है कि ये जो रस्म है, यह हमारे आत्मविश्वास को तोड़ने की साजिश है। और ये सही वास्तव हरीश कहता है। हरीश साहस करके, हरीश साहस करके इस प्रथा का विरोध करता है। और विशेष रूप से इसके बाद हरीश के विरोध करने के बाद जुम्मन के घर वाले या हरीश के ससुर ये बेचारे डर जाते हैं और उसी समय गाँव के रांगड़ परिवार से कुछ लोग आकर उसे धमकी देकर जाते हैं कि मतलब हरीश के ससुर जुम्मन को धमका कर जाते हैं और धमकी में यह कहते हैं, गाँव की हवा तो तूने पहले से ही बिगाड़ के रखी है, लड़की को दसवीं पास करवा लिया, ऊपर से तेरा दामाद सलाम को नहीं आ रहा है।
आदि आदि बातें कहकर वो धमका कर चले जाते हैं। इसके सामने पगड़ी रखी, नाक रगड़ने की, पैर पड़ के उनको विनती की कि मेरे, मेरी बेटी की बारात यहाँ से जाने दो, हम बाद में जो भी सजा होगी सह लेंगे, आदि बातें वो कहते हैं। हरीश ये सारे प्रसंग देख रहा है और इतना कहने के बाद गाँव वाले धमका कर जाते हैं कि सलाम की रस्मों को आना पड़ेगा, इतना कहकर चले जाते हैं। उसके बाद इसके घर में जो बारात में शादी का जो उत्साह होता है वो सारा नष्ट हो जाता है। इनको डर है, इनको डर है कि कहीं ये जो रांगड़ परिवार वाले हैं, गाँव वाले हैं, आकर यहाँ रोला या बलवा ना कर दे, और इसीलिए ये बेचारे चुपचाप जल्दी जल्दी जो खाना बनाया है वो खाना खाकर बारात की टीका लगाने की रस्म पूरा करके जल्दी से ये बारात भेजने की तैयारी हो जाती है। सारे उस डर में होते हैं। यह है दलित समाज का यथार्थ। और वहाँ पर देखिएगा, जिस समय हरीश विरोध कर रहा होता है तब इन दलितों के जो बाप दादा बड़े बूढ़े घर के लोग होते हैं वो उसे समझाते हैं, ये बाप दादा की रीत है, हमें निभानी पड़ेगी, गाँव में रहना है, नेक दस्तूर है, हमें चार लोगों को मुँह दिखाना पड़ता है, आदि आदि बातें हरीश को समझाते हैं। लेकिन हरीश हरीश के मुख में डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर के विचार है। डॉक्टर बाबा साहेब की जो प्रेरणा थी वह है, वह हरीश कहता है कि इस आत्मविश्वास को तोड़ने की साजिश को हमें रोकना पड़ेगा। ये बहुत बड़ी बात, यह बहुत बड़ी बात हरीश हमारे सम्मुख रखता है। विशेष रूप से अब यहाँ तक कहानीकार आता है, लेकिन कहानी का अंत और भी भयावह है। जब वहाँ पर बीट और मीट और नान बनाकर आखिर रोटी खाकर बारात विदा करने की तैयारी होती है, हरीश और कमल खाना खाते हैं। खाना खाने के बाद वो एक प्रसंग देखते हैं। दोनों इस घटना से आहत हैं, दोनों सोच रहे हैं, और उसी समय एक प्रसंग घट रहा है कि वो जो नान और रोटी बनाने वाला व्यक्ति होता है वो मुस्लिम है, इस कारण एक लड़का वो रोटी नहीं खा रहा है। कौन? दलित का लड़का। बाप उसे समझाता है, पढ़ लिख कर तू क्या बन गया है, तू भी बम्मन की बोली बोल रहा है। वो दलित का लड़का कहता है कि वो मुसलमान है, मुसलमान के हाथ की बनी रोटी मैं नहीं खाऊँगा। और ये कहने के बाद वो दलित कहता है, अरे पढ़ लिख कर तू बम्मन की बोली बोलने लगा है। ये सबसे बड़ा वार दलितों पर है। विशेष रूप से दलित समाज में पढ़े लिखे लोगों को भी ये पता नहीं है कि हम लोग भेदभाव की ओर जा रहे हैं और यहाँ पर उच्च वर्णीय भी कैसे अन्याय कर रहे हैं। दोनों पक्षों को यहाँ पर लेखक ने रखने का प्रयास किया है। जब वो लड़का कहता है कि मुसलमान की बनी हाथ की रोटी नहीं खाऊँगा, ये देखकर हरीश और कमल एक दूसरे को देखते हैं और आहत हो जाते हैं और यहाँ कहानी का अंत होता है। इस कहानी में महत्वपूर्ण है इस कहानी के संवाद। मैं संवादों पर अधिक ज़ोर देने वाला हूँ। हमने कहानी को संक्षिप्त कथा वस्तु हमने देख ली। इसका एक महत्वपूर्ण संवाद है, जब कमल चाय की दुकान पर जाता है, उस समय उसे दलित समझकर जो प्रसंग खड़ा होता है, चाय वाला चाय देने से इनकार करता है, उस समय का यह संवाद देखिए आपकी स्क्रीन पर। यो पैसे शहर में जाके दिखाना तो पैसे हो गए जेब में तो सारी दुनिया को सिर पे उठाए घूमो। ये शहर नहीं गाँव है, यहाँ चौड़े चमारों को मेरी दुकान में चाय ना मिलती, कहीं और जाकर पियो। ये प्रसंग है। किस प्रकार से एक चाय वाला कमल उपाध्याय को जो कहता है वो भयावह वास्तव वास्तव है। इसका विश्लेषण विश्लेषण मैंने पहले किया है। दूसरा संवाद, जब कमल उपाध्याय अपने मित्र हरीश को अपने घर लेकर आता है, उस समय मां की प्रतिक्रिया क्या थी, उसे अधोरेखित करने वाला एक संवाद। पता नहीं कहां कहां से इन कंजरों को पकड़कर घर ले आता है, खबरदार जो आगे किसी हरामी को दोबारा यहां लाए। ये दूसरा संवाद कितना भयावह वास्तव है, ये यहां पर दिखाने का प्रयास किया है। अगला संवाद, जब हरीश सलाम की रस्म का विरोध करता है, उस समय हरीश को घर के लोग समझाते हैं कि तुम्हें इसका विरोध नहीं करना चाहिए। वो कैसे कहते हैं, उसका एक संवाद। बाप दादों की रीत है, एक दिन में तो ना छोड़ी जावे हैं, वे बड़े लोग हैं, वे बड़े लोग हैं, सलाम पर तो जाना ही पड़ेगा, और फिर जल में रहकर मगरमच्छ से बैर रखना तो ठीक नहीं है, और इसी बहाने कपड़ा लत्ता बर्तन भांडे भी नेक दस्तूर में आ जाएंगे, आदि बातें हैं। एक संवाद है, मतलब किस प्रकार से वे हरीश को समझाते हैं, उसी समय हरीश विरोध करते समय जो कहता है, यह भी संवाद महत्वपूर्ण है। मुझे न ऐसे कपड़े चाहिए न बर्तन, मैं अपरिचितों के दरवाजे पर सलाम पर नहीं जाऊंगा। यह हरीश का साहस है। हरीश बड़े साहस के साथ उस रस्म का विरोध करता है। तो यह संवाद इस कहानी की मूल आत्मा है। आप चाहे जो समझे, आप चाहे जो समझे, मैं इस रिवाज को आत्मविश्वास तोड़ने की साजिश मानता हूं। सलाम की, यह सलाम की रस्म बंद होनी चाहिए। आप चाहे जो समझे, मैं इस रिवाज को आत्मविश्वास तोड़ने की साजिश मानता हूं। यह सलाम की रस्म बंद होनी चाहिए। इस प्रकार से, इस प्रकार से हरीश इस प्रथा का विरोध करता है। यह इस कहानी की आपकी भाषा में कहे तो टैगलाइन अधोरेखित करने की, करने वाली पंक्ति है। रांगड़ परिवार वाले हरीश के ससुर को धमकाने आते हैं, उस समय के ये संवाद जो है ये भी भयावह वास्तव प्रस्तुत करते हैं। गांव की नाक तो तूने पहले ही कटवा दी, जो लौंडिया को दसवीं पास करवा दी, क्या जरूरत थी लड़की को पढ़ाने की। अरे गाँव की हवा बिगाड़ रहा है तू, ईब तेरा जवाई सलाम पर जाने से मना कर रहा है, उसे समझा दे, सलाम के लिए जल्दी आवे। मतलब हमें पता है, मैंने इसको भी समझाया है कि किस प्रकार दलितों की परिस्थिति यहाँ पर है, लड़कियों को पढ़ने नहीं देना है, आदि आदि बातें यहाँ पर हमें दिखाई देती हैं। और यहाँ पर धमकाने की शैली कैसी है ये देखिए। कहानी का अंत जिस संवाद से होता है, ये संवाद महत्वपूर्ण है कि जहाँ पर एक दलित वर्ग का बच्चा कहता है, नहीं नहीं, मैं मुसलमान के हाथ की बनी रोटी नहीं खाऊँगा, नहीं खाऊँगा, नहीं खाऊँगा। ये संवाद सभी लोगों को सोचने के लिए बाध्य करता है कि दलितों को, पढ़े लिखे दलितों को अब ये भेदभाव कहाँ से आया। समाज व्यवस्था में ऊंच नीच का ये जो भेदभाव है, ऊंच नीच की ये जो बातें हैं, ये सारी कहाँ से डाली गई है, इसकी नींव कितनी गहरी है, यहाँ से हमें समझ में आता है। इस प्रकार से हमने इस कहानी के प्रमुख संवाद देखे हैं। मुझे जो प्रमुख लगा है, इस प्रकार से हमने इस कहानी के संवाद देखे हैं। मुझे जो महत्वपूर्ण मुद्दे लगे, मैंने उसे अधोरेखित करने का प्रयास किया है। इस कहानी के उद्देश्य को हम लोग देखते हैं। यहाँ पर लेखक ने ओमप्रकाश वाल्मीकि जी जाति प्रथा की पारंपरिक रीति रिवाजों के विरुद्ध आवाज उठाना, यह महत्वपूर्ण बात है कि जाति प्रथा की पारंपरिक रीति रिवाज जो आ, हमारे समाज में है, विशेषता ये जो परंपराएँ है, रीति रिवाज है, जो हमारे आत्मविश्वास को तोड़ने की साजिश है, दलितों के आत्मविश्वास को तोड़ने की साजिश है, साजिश है, उसके विरुद्ध आवाज उठाना इस कहानी का प्रमुख उद्देश्य है। दूसरा मुद्दा मैंने अधोरेखित किया है, भारतीय समाज की जाति प्रथा का भयावह चित्र प्रस्तुत करना, कि यहाँ पर लेखक ने भारतीय समाज की जाति प्रथा का भयावह चित्र हमारे सम्मुख रखा है, ए, रखा है कि यहाँ पर बारात के यहाँ उनको रहने की जगह न देना, पानी न देना, उनको दहशत में रखना, ये सारी बातें भयावह हैं। किस प्रकार से कमल उपाध्याय का अपमान होता है, ये सारी बातें हम लोग देख रहे हैं। किस प्रकार दलित लड़की का मजाक उड़ाया जाता है, ये भी यहाँ पर दिखाई देता है। शिक्षित दलित समाज की आवश्यकता, देखिएगा डॉक्टर बाबा साहेब आम्बेडकर ने जैसे कहा था कि पढ़ो लिखो लिखो आगे बढ़ो संघर्ष करो, ये सारे संदेश बाबा साहेब के यहाँ पर लागू होते हैं कि आज पढ़े लिखे दलित समाज की आवश्यकता बहुत है, और वो भी पढ़ा लिखा ऐसा दलित समाज जिसे पता चले कि उस पर अन्याय हो रहा है और उस अन्याय के खिलाफ आवाज उठाना है। ऐसे दलित पढ़े लिखे दलित समाज की आवश्यकता को यहाँ पर महसूस किया गया है। कमल उपाध्याय द्वारा समतावादी विचारधारा का पुरस्कार करना, एक ध्यान में रखिएगा, इस कहानी में एक महत्वपूर्ण पात्र है कमल उपाध्याय, जो ब्राह्मण परिवार से है और विशेष रूप से वह समतावादी विचारधारा वाला है, आधुनिक विचारधारा वाला है। वह हमेशा अपनी मां का भी विरोध कर रहा है।
कि जो जो रूढ़िग्रस्त है, जिस पर जाति प्रथा का प्रभाव है, वर्ण व्यवस्था का प्रभाव है, तो उसका विरोध कौन कर रहा है? कमल उपाध्याय कर रहा है। डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर हो या महात्मा फुले हो, इन लोगों ने पिछड़े वर्गों के लिए जो कार्य किया है, कार्य करते समय उन्होंने कार्य करते समय जो आधुनिक विचार वाले ब्राह्मण थे उनका संयोग लिया था। शायद शायद उसी स्फुरन से यहाँ पर कमल उपाध्याय का पात्र खड़ा किया गया है कि यहाँ पर कमल उपाध्याय भी खड़ा है समतावादी विचार लेकर। यह बहुत बड़ी बात इस कहानी की है। हरीश जैसे विद्रोही और साहसी युवकों की आवश्यकता, मतलब यहाँ पर पूरी कहानी में हरीश विद्रोही है, साहसी है और विरोध करना जानता है। सर झुकाकर वह हर बात को मानता नहीं है। इस प्रकार से पढ़े लिखे हरीश जैसे युवक की विद्रोही स्वभाव वाले, साहसी स्वभाव वाले युवकों की आवश्यकता है। और अंबेडकरवादी विचारधारा का महत्व क्या है, इस कहानी के प्रसंगों को देखकर हमें पता चलता है कि अंबेडकरवादी विचारधारा क्यों आवश्यक है। ये ध्यान में रखिएगा, हमारे समाज को सामाजिक न्याय की ओर हमें लेकर जाना है, सोशल जस्टिस की आवश्यकता हमें है। तो अंबेडकरवादी विचारधारा का महत्व हम सभी लोगों को पता होना आवश्यक है। इस प्रकार से हमने सलाम कहानी का सलाम कहानी के कुछ बिंदुओं पर विचार किया है। आज के पाठ में हम लोग यही रुकते हैं। आप सभी लोगों से मैं आज विदा लेता हूं। अगर ये सारी कहानी का जो विश्लेषण है मैंने कुछ ग्रंथों से किया है, लेकिन मेरे निजी, एक ध्यान में रखिएगा, मैं पढ़ाते समय जो मुझे लगा वह मैंने उसमें ऐड किया है, उसमें समाहित किया है। तो आप सभी लोगों से मेरी विनती है, पढ़ते समय आपको नए नए दृष्टिकोण इस कहानी से प्राप्त होंगे, उनको भी इसमें आप लोग शामिल कर सकते हैं और इस कहानी का अध्ययन और पाठ कर सकते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेता हूं। जय हिंद, जय कर्मवीर।